This is Pankaj Dhiman, <clears throat> faculty member of SBS Law College, Shri Ganganagar. Uh, today we are going to start our next uh, topic of the IPC, uh, which is hurt and grievous hurt. तो आपने क्राइम अगेंस्ट द पर्सन पढ़े। क्राइम अगेंस्ट पर्सन में सबसे पहला क्राइम आपने जो है क्राइम अगेंस्ट द बॉडी आपने स्टार्ट किए थे, और क्राइम अगेंस्ट बॉडी में सबसे पहले आपने हीनियस क्राइम पढ़े, culpable homicide and murder. Culpable homicide and murder आपने स्टडी किया सेक्शन 299 एंड 300 के अंडर। वहाँ पे आपने देखा कि किस कंडीशन में कोई मर्डर जो होता है वो कल्पेबल होमिसाइड बन जाता है और कब जो है मर्डर ही कहलाता है, ये आपने देखा। अब आ, उसके बाद जो है एक और क्राइम की बात करेंगे तो मर्डर से जो कम होता है आ, और कल्पेबल होमिसाइड से जो कम है आ, उसको हम हर्ट या grievous Hurt बोलते हैं। इसमें किसी आदमी की डेथ तो नहीं होती है, लेकिन उसको कोई ग्रीवियस इंजरी हो जाती है, ऐसा बॉडली पार्ट जो है उसका सेपरेशन हो जाती है, कोई बॉडली पेन उसको हो जाता है, तो उसको हम डिफाइन करेंगे। तो जितने भी मार पिटाई के केसेस होते हैं जहाँ पे चोट वगैरह लग जाती है, वहाँ पे जो है IPC के सेक्शन जो है थ्री नाइनटीन और थ्री ट्वेंटी थ्री जो है वहाँ पे लागू होते हैं। जब भी कोई मार पिटाई होती है तो पुलिस जो है IPC के अंडर सेक्शन लगाती है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। और जब मार पिटाई के केसेस हों जहाँ पे चोटें वगैरह लगी हों, ग्रीवियस चोट भी हो सकती है और जो है नॉर्मल चोट भी हो सकती है, उन सभी के लिए IPC में बात की गई है और उनकी जो है पनिशमेंट की बात भी वहाँ पे की गई है। तो हम हर्ट को समझेंगे आज, हम चोट को समझेंगे और grievous Hurt को, भयंकर चोट को समझने की कोशिश हम करेंगे ये क्या होती है। तो सेक्शन थ्री नाइनटीन जहाँ पे सिर्फ हर्ट की बात की गई है और सेक्शन टू थ्री जहाँ पे grievous Hurt की बात की गई है, ये आपने समझना है। थ्री ट्वेंटी थ्री में जो है हर्ट की पनिशमेंट है और थ्री ट्वेंटी फाइव में जो है सॉरी थ्री ट्वेंटी फाइव में grievous Hurt की पनिशमेंट है, ये आपको याद रखना है यहाँ पे। आ, तो इसको हम पढ़ेंगे। Hurt is also one of the most prevalent offence among the offences affecting human body. तो ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड ये भी एक बहुत बड़ा ऑफेंस है। सेक्शन थ्री नाइनटीन डील करता है इसके साथ। तो हर्ट है क्या, पहले इसको समझ लेते हैं। Whoever causes bodily pain, disease or infirmity to any person is said to cause the hurt. Flirt नहीं होगा, हर्ट होगा, ये रखना आपने। तो आ, कोई भी जो किसी को कोई बॉडली पेन होती है, कोई बीमारी हो जाती है या कमजोरी आ जाती है किसी के आ, किसकी किसी भी पर्सन की वजह से, तो हम उसको क्या बोलेंगे, हर्ट बोलेंगे। हर्ट और grievous Hurt में फ़र्क होता है। देखिए, किसी को स्लैपिंग करना, किसी को थप्पड़ मारना या किसी को धक्का देना आ, या किसी को मेंटली टॉर्चर करना, ये सारे हर्ट हो सकते हैं। इसमें इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपने बॉडी के किसी पार्ट को टच किया, आपने किसी को उस किसी के सर पे बंदूक तान दी और वहीं पर बेहोश होकर गिर गया, तो ये हर्ट है इसमें जो है, क्योंकि उसको जो है यहाँ पे नुकसान हुआ है। तो हर्ट बेसिकली सिंपल मीनिंग में बताऊँ तो कोई भी कॉजिंग फिजिकल पेन, किसी तरीके की कोई बॉडली पेन हो जाती है, मेकिंग समवन इल, उसकी वजह से कोई बीमार हो जाता है, ऐसा एक्ट किसी पर्सन का जिसकी वजह से कोई पर्सन जो है बीमार हो जाता है, उसको कोई बॉडली पेन हो जाती है या कमज़ोर वो दुर्बल हो जाता है, तो वो हर्ट माना जाएगा। हर्ट और grievous हर्ट में बहुत फ़र्क है। देखिए, फोर्सफुली किसी को धक्का देना, पुल करना, या किसी को टग करना, टग करने में किसी को खींचना, या किसी को स्लैप करना, या किसी को आंख मारना, ये सारी चीज़ें जो है हर्ट हो सकती हैं। किसी पे गन अप पॉइंट से किसी को डराना या किसी को जो है कोई वेपन दिखाना जिससे वो डर जाए, ये सारी चीज़ें जो है हर्ट में आत-, हर्ट में आती हैं। इसको सेक्शन 319 में डिफाइन किया गया। तो एवरी ऑफेंस जहाँ पे कोई ग्रीव, कोई बहुत ज़्यादा grievous हर्ट तो नहीं, किसी को बहुत ज़्यादा चोट तो नहीं पहुँची है, लेकिन उसके उस एक्ट से पर्सन जो है डर गया है, सहम गया है, उसको कोई बॉडली पेन, वो उसकी वजह से बीमार हो गया है, या उसमें कोई कमजोरी आ गई है, इन सभी कारणों से for the, for the cause of such hurt, तो हम इसको क्या बोलेंगे, हर्ट बोलेंगे। और इसकी पनिशमेंट जो है टू थ्री टू थ्री में बताई गई है। तो यहाँ पे in simple word it can be said the bodily pain, disease, infirmity to any person, to any other person. तो एनी अदर पर्सन के थ्रू कोई बॉडली पेन, कोई डिजीज, कोई इन्फर्मिटी हो जाती है तो इसको हम हर्ट बोलते हैं। If that hurt is done intentionally that is can become a hurt. ये इंटेंशनली होना चाहिए। क्राइम में मैंने आपको पहले बताया है कि क्राइम में हमेशा इंटेंशन का एलिमेंट तो रहता ही रहता है। ये केस तो इतने ज़्यादा मजबूत नहीं है, लेकिन नीचे के एक है शैलेंद्र केस है, शैलेंद्र नाथ वर्सेस अश्वनी का केस है 1988 का। इसमें a similar matter in this accused slapped a lady and she fell down. यहाँ पे एक अक्यूज जो है, आरोपी जो है, लेडीज़ को स्लैप करता है और नीचे गिर जाती है, उसके बाद वो उसको किक भी मारता है। It is considered a causing hurt, इसको हर्ट बोला गया। अनदर केस, इसमें सिक्सटीन ईयर ओल्ड गर्ल है, वो बॉय है, वो एक गर्ल से प्यार करता है और उस कंडीशन में जो है वो उसके घर वालों को जो है वहाँ पे देखिए हर्ट में एक और इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे आप देखेंगे, it is remarkable that the hurt touch और बॉडी is not necessary. किसी तरीके का बॉडी टच यहाँ पे जरूरी नहीं है। If any person talks to women in the dark, कोई भी पर्सन जो है किसी वुमेन में वुमेन के साथ अंधेरे में बात करता है और उसको पिस्टल दिखाता है और वो वुमेन जो है अनकॉन्शियसली वहाँ पे गिर जाती है, तो ये भी हर्ट माना जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। Thus the hurt means any kind of hurt to any person by any kind of way. तो हर्ट क्या है, किसी भी तरीके का कोई भी हर्ट, चाहे वो किसी भी तरीके से किया गया हो, बॉडली टच यहाँ पे ज़रूरी नहीं है। Some matters of hurt are very slight like hustle bustle in the bus में उपद्रव मचाना, hustle bustle in the crowd, crowd में किसी तरीके का हजल फजल करना, ये सारी चीज़ें हैं हर्ट के अंदर आ सकती हैं। अगर आप उससे जो है आपको कुछ जो है इस इन्फर्मिटी या कोई बॉडली पेन या फिर कोई डिजीज़ आपको हो जाती है तो जनरली अब यहाँ पे हर्ट, तो हर्ट आपने समझ लिया, हर्ट किसी तरीके का कोई भी बॉडली पेन या डिजीज़ या कोई इलनेस अगर हो जाती है तो इसमें जितने भी नॉर्मली जो, जो भी ऑफेंस होते हैं जिसमें स्लाइट बॉडी टच या फिर किसी तरीके का स्लैपिंग और ब्लोइंग या किसी तरीके का पंच जो मारना, स्लैपिंग करना या पुल ऑफ करना, पुल करना या फिर टग करना, ये सारी चीज़ें जो है हर्ट में आ जाती है। अब हर्ट टू टाइप का होता है। इंडियन IPC में हर्ट को टू टाइप का बताया, एक सिंपल हर्ट जो आपने ऊपर अभी पढ़ा, एक grievous हर्ट। तो सिंपल हर्ट को तो आपने सेक्शन 319 में पढ़ लिया, grievous हर्ट जो है सेक्शन 323 में बताया गया है और इसकी भी पनिशमेंट यहाँ पे है। Every hurt is simple hurt, हर कोई हर्ट जो है स्लाइटली हर्ट भी जो सिंपल हर्ट है एक्सेप्ट grievous हर्ट, लेकिन हर कोई हर्ट grievous हर्ट नहीं होता, which is punishable under section 323, 323 में जो है इसको जो है इसकी हर्ट की पनिशमेंट बताई गई है। और जो थ्री टू फाइव है उसकी पनिशमेंट वो grievous हर्ट की पनिशमेंट बताई गई है। तो पहले grievous हर्ट को समझते हैं। तो grievous हर्ट जो है सेक्शन 320 में डिफाइन किया गया है, ये याद, ये या, अपने याद रखना है। Section 323 of the IPC provide about the grievous hurt. भयंकर चोट लगना, बहुत गहरी चोट लग जाना, उस, उस किस्म को हम जो है grievous हर्ट बोलते हैं। It describes about the eight condition which hurt grievous hurt are defined. इस grievous हर्ट में आठ ऐसी कंडीशन, एट कंडीशन बताई गई हैं जिसमें जो है कोई भी हर्ट जो है grievous हर्ट बन जाता है। The text of the section 320 is this, is this the following are the only grievous hurt. तो ये जो है grievous हर्ट जो है यहाँ पे बताए गए, देख लेंगे। इमेस्कुलेशन, इमेस्कुलेशन क्या होता है? किसी को नपुंसक बता, बना देना, नपुंसक किसी को बना, बना देना एक जो है grievous हर्ट माना जाता है। Second, permanent privation of sight of the either eye, किसी पर्सन की कोई आंख निकाल देना या आंख पे इतनी चोट लग जाना कि अब उस आंख से कभी दिखेगा नहीं। Thirdly, permanent privation of hearing of the either eye, किसी तरीके का कान में ऐसी परमानेंट इंजरी हो जाती है या कान को निकाल लिया जाता है कि अब उसके सुनने की क्षमता जो है चली जाती है। Fourthly, privation of any member और जॉइंट, किसी बॉडी, बॉडी पार्ट के किसी भी जॉइंट को जो है उसकी, उसको अलग कर देना, उसको तोड़ देना, या फिर किसी तरीके की और परमानेंट कोई इंजरी जो है हो जाती है। Sixthly, sixthly sorry, permanent disfiguration of head और फेस, जो चोट सर पे ऐसी चोट मारना कि जिससे जो पूरा हेड जो है वो डिसफिगर हो जाए, और <clears throat> अब वो परमानेंट जो है डिसफिगर अगर हो जाता है तो उसको भी हम क्या grievous हर्ट मानेंगे। एटली यहाँ पे है any hurt which endanger life और which causes the sufferer to during the space of twenty days in severe bodily pain. इसी ऐसे किसी तरीके का हर्ट कर देना जिससे जो है पर्सन जो है बीस दिनों से ऊपर जो है, जो है उसको बॉडी पेन रहता है और वो अपने डेली के काम ऑर्डिनरी परसूट को नहीं कर पाता है। तो इन सभी को हम क्या मानेंगे, grievous हर्ट मानेंगे। वन बाय वन इनको डिफाइन कर लेते हैं यहाँ पे। तो hurt emasculation means privation of properties of male, जो प्राइवेट पार्ट होते हैं मेल के उनको निकाल देना। मैस्कुलिन विगर जो होता है, कैसा कैस्ट्रेशन जो प्राइवेट बॉडी पार्ट जो होते हैं उनको काट देना, तो ये grievous हर्ट माना जाएगा। दूसरा privation of any sight, privation of any sight means privation of sight of either eyes. अगर आँख जो है परमानेंटली जो है, अ, अलग हो जाती है, उसमें कोई, अ, grievous हर्ट हो जाता है, उसको चोट लग जाती है, अब दिखाई नहीं देता। Temporary, uh, privation does not amount to the grievous. अगर टेम्प्रेरी तरीके से उसकी आँख इस तरीके से ख़राब हुई है, चोट लगी है कि वो ठीक हो जाएगी, तो वो टेम्प्रेरी प्राइवेशन माना जाएगा, उसमें जो है इसको grievous हर्ट का सेक्शन अप्लाई नहीं होगा, वो हर्ट में अप्लाई होगा। फिर privation of any hearing of ears, तो आ, कान की वही सिचुएशन है, आ, ऐसे तरीके से कान पे चोट लग जाती है कि अब सुनना जो हमेशा के लिए बंद हो जाता है। एक, अ, दोनों में से कोई एक, जरूरी नहीं है दोनों ही, कोई एक कान भी जो है उसका, अ, सीरियसली डैमेज हो जाता है, जो सुनने की पावर, हेयरिंग पावर जो होती है चली जाती है, तो उसको भी हम grievous हर्ट मानते हैं। Privation of part of joint, किसी तरीके का बॉडी जो पॉइंट जो जॉइंट होते हैं उनको तोड़ देना भी जो है क्या माना जाएगा, grievous हर्ट माना जाएगा। Two kind of hurt is considered are considered grievous. Destruction of power of any, अ, अगर, अ, किसी तरीके का जो उसका जॉइंट है, जो उसकी पावर है, उसकी डिस्ट्रक्शन हो जाती है, destruction of power of any member of joint permanently, या फिर उसके जो जॉइंट हो, जो होते हैं वो बिल्कुल ही टूट जाते हैं, तो इस कंडीशन में जो है, अ, इसको जो है, अ, grievous हर्ट माना जाएगा। नेक्स्ट है डिसफिगरेशन हेड और फेस ऑफ परमानेंटली, जो हेड है या फेस है उसको इसे ऐसे तरीके से मारा गया वो हमेशा के लिए डिसफिगर हो गया है, उसकी सारा फेस जो है सारा बिगड़ गया है, अब शक्ल जो है चेंज हो गई है, उस कंडीशन में भी इसको grievous हर्ट माना जाएगा। फ्रैक्चर और डिसलोकेशन ऑफ बोन और टूथ, दांत टूट जाता है या बॉडी में जो फ्रैक्चर, बॉडी में जो फ्रैक्चर आ जाता है, ऐसी, अ, हर्ट को भी हम grievous हर्ट मानेंगे। और नेक्स्ट आपके पास, अ, <clears throat> कुछ केस भी है यहाँ पे। The cutting of the head was, अ, किसी का सर काट देना grievous हर्ट माना गया, या फिर cutting and breaking the bone, किसी का जो है, अ, हड्डी निकाल दी, उसको काट दिया, तो ये भी जो है, अ, grievous हर्ट माना गया। अ, आगे है सीवियर फिजिकल पेन, ऐसी, अ, उस, अ, चोट की वजह से ऐसे फि-, सीवियर फिजिकल पेन आ जाती है कि वो 20 दिनों तक जो है, अ, जो है अनेबल हो जाता है अपने सारे, अ, डेली परसूट करने के लिए। ऑर्डिनरी परसूट जो होते हैं, जो डेली काम होते हैं, वो कर नहीं पाता उस चोट की वजह से। 20 दिन से ज़्यादा अगर हो जाते हैं तो उस कंडीशन में वो भी क्या माना जाएगा, grievous हर्ट माना जाएगा। तो आपने यहाँ पे केस लॉ में बड़े सारे उनको देख सकते हैं। रामल्ला, uh, the such damage was considered in danger to life which is in such nature by which the life of injured person is in danger. ऐसा कोई भी एक्ट जिससे पर्सन की लाइफ जो इन डेंजर हो जाती है, लाइफ को खतरा हो जाता है, वो grievous हर्ट माना जाएगा। In Basu Ranak, in this case a woman had, uh, had to admit in hospital for 17 days due to the hurt. Uh, इस केस में एक वुमेन जो 17 दिन के लिए हॉस्पिटल में एडमिट हो जाती है बाय अक्यूज्ड, uh, क्योंकि उसको जो है grievous हर्ट वहाँ पे किया गया। For 3 days her life was in danger, it was considered grievous hurt. तो ऐसा नहीं है कि इस कंडीशन में जो है ये grievous हर्ट नहीं माना जाएगा, क्योंकि सारा दिन वो रही लेकिन उसकी लाइफ को बहुत ज़्यादा खतरा हो गया था, तो उसको भी grievous हर्ट माना गया, क्योंकि कंडीशन यही है कि वो 20 दिन से ज़्यादा जो है अपने डेली परसूट ना कर पाए, लेकिन इस सिचुएशन में वो कंडीशन जो है लागू नहीं होगी, एप्लीकेबल नहीं होगी। Pritam Chauhan versus state A I R 2014 का केस है। In this case accused cause hurt by knife on the arm of the aggrieved person. तो यहाँ पे अक्यूज जो है पीड़ित को जो है चाकू से उसको हर्ट कर देता है, which cause him to serious injuries and loss of muscle, उसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा सीरियस इंजरी हो जाती है और उस, उसका जो और भी नुकसान हो जाता है। It was held grievous, इसको grievous हर्ट माना गया 326 में, क्योंकि चाकू से किया गया हमला तो अलग अलग तरीके से grievous हर्ट बताया गया। अभी इसी में डंडे के साथ किया जाता है या वेपन के साथ किया जाता है या फिर किसी ब्लंट वेपन के साथ किया जाता है, वो सारे अलग अलग बताए गए। हम यहाँ पे सिर्फ बेसिक पढ़ रहे हैं जिसमें आप हर्ट और grievous हर्ट को डिफाइन कर रहे हैं। आगे है कॉजेज ऑफ हर्ट। तो कुछ ऐसे केसेस हैं जिनको कोर्ट ने जो है हर्ट माना है, जैसे बीटिंग ऑफ चाइल्ड हर्ट माना है, slapping in the mouth hurt माना है, causing damage to wife by throwing a brick, wife husband जो है वाइफ पे ईंट फेंक देता है उसको लग जाती है, ये भी grievous हर्ट माना गया है। बड़े सारे केसेस जिसको जो grievous हर्ट माना गया, जैसे person made blind by drinking him alcohol methyl in the toddy, कोई ऐसा देसी शराब बनता है जिसमें उसको जो है वो शराब पिलाई जाती है, उसकी वजह से वो अंधा हो जाता है, ब्लाइंड हो जाता है। Entering stick in the private part, girl child के प्राइवेट पार्ट में कोई स्टिक जो है डाल दी जाती है, तो ये भी grievous हर्ट माना जाता है। अब तो ये रेप भी कंसिडर होने लगा है। बर्निंग बाय थ्रोइंग एसिड, या फिर उसको किसी तरीके का एसिड थ्रो कर दिया जाता है और एसिड से उसका फेस जला दिया जाता है, तो ये भी जो है सारे क्या माने गए, grievous हर्ट माने गए हैं। तो आपने यहाँ पे हर्ट और grievous हर्ट को स्टडी किया। याद रखिए हर्ट में जो है पनिशमेंट अलग होती है और grievous हर्ट में पनिशमेंट ज़्यादा होती है, अमाउंट ऑफ पनिशमेंट ज़्यादा होता है, इसीलिए जो है इस दोनों में फ़र्क किया है। नॉर्मल हर्ट में तो छोटी मोटी चोटें जैसे हो जाती है, कोई स्लैपिंग या ब्लूइंग या टग या इसमें सारे आते हैं, लेकिन grievous हर्ट में बॉडी को बहुत ज़्यादा पेन हो जाता है या किसी तरीके का कोई आंख कान निकाल दिया जाता है, जॉइंट तोड़ दिए जाते हैं, या हेड जो है डिसलोकेट या डिसफिगर हो जाता है, या उसको हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है, तो उस कंडीशन में उसको grievous हर्ट माना जाएगा और 325 में उसकी जो है पनिशमेंट बताई गई है। Thank you so much, have a nice day.